वरून दवन स्टारर जुडवादों का पहला गाना टंटना टंटन टंटारा रिलीज हो गया है हाला कि वरून दवन तापसी पनू और जैकलीन फर्नांडीज से चलती है क्या 9 से 12 है पूचते हुए क्यूट बहुत लग रहे हैं लेकिन उनमें सल्मान खान वाला च्छोरा पन नहीं है और लोगों ने ये बात नोटिस की और विटर पर बताई लोगों को जुड़ादो का ये गान आए वरिज लगा और इसमें सल्मान खान वाली बात नहीं लगी कुल मिला कर वरून दवन सल्मान को कौपी तो कर ले गए लेकिन सल्मान नहीं बन पाई दरसल इसका कारण भी बड़ा दिल्चस्प है कारण ये है कि वरून दवन केवल सल्मान खान नहीं है वरून दवन दरसल सल्मान खान और गोविंदा का परफेक कॉम्बिनेशन है सल्मान और गोविंदा एक साथ मिले तो हसीना मान जाएगी और पार्टरनर जैसी सुपर मजेदार फिल्म दर्शकों को मिली लेकिन अब ना वो वाले सलमान रहे हैं ना ही वो सुप्रपनी गोविंदा पर दो स्टार्स का रिप्लेस्मेंट अगर एक ही में मिल जाए तो मजा ही आ जाएगा और ऐसा ही रिप्लेस्मेंट है वरून दवन सल्मान प्लस गोविंदा कई लोगों का मानना है कि वरून दवन सल्मान खान और गोविंदा का परफेक कॉम्बिनेशन है और इस बात का सुबूत हम आपको देने वाले हैं गोविंदा का डांस वरून दवन का डांस बॉलेवुड में परफेक्ट है उनकी डांसिंग के सब फैन है चाहे रादा तेरा ठुमका हो या तेरा हीरो इधर है उनके अंदर गोविंदा बसते हैं सलमान की बड़ी सलमान खान ने ओ ओ जाने जाना से अपनी बड़ी का ऐसा जलवा दिखाया कि लोग उनके कायल हो गए और इसके बाद वरून दवन ने पहली ही फिल्म में अपनी बड़ी दिखा कर सब को अपना फैन कर लिया है गोविन्दा की स्माइल गोविन्दा और वरून दवन दोनों की ही एक स्माइल टेशन फ्री कर सकती है और वाकई दोनों का अंदाज भी लगभग सेम ही है सल्मान की स्टाइल वैसे तो आधा बॉलेवुड ही सल्मान का फैन है लेकिन वरुन दवन ने हमेशा कहा है कि वो पूरे सल्मान फैन है और सल्मान को ही कॉपी करने में उन्होंने अपना आधा जीवन बिता दिया गोविन्दा की कॉमेडी वरुन और गोविन्दा दोनों का कॉमेडी स्टाइल काफी एक जैसा है चाहे वो दिल वाले हो या मैं तेरा हीरो या फिर स्टूडेंट अफ दे यर वरुन के अंदर वो गोविन्दा फैक्टर हमेशा दिखता है सल्मान का चार्म सल्मान खान आज भी लोगों को बस अपनी अदा से दीवाना बना देते हैं उनकी मासूमियत फैंस को पसंदाती है और वरुन दवन का भी यही हाल है वो आज भी अपनी मासूमियत से फैंस का दिल जीत लेते हैं गोविंदा की हाइट बस एक हाइट में वरून दवन आज के एक तज से मात खा जाते हैं लेकिन यही फैक्टर उन्हें और गोविंदा जैसा बना देता है और वाकई इस मामले में दोनों जुड़वा पार्टनर हैं